Hi hello friend, welcome back to my channel Tanvi kitchen channel में आप सभी का स्वागत है। तो आज आपके लिए मैं रेसिपी लेके आई हूँ nimbu mirch ka achar. nimbu mirch ka achar घर पे आसानी से किस तरह से बनाएँ और बहुत ही टेस्टी जायकेदार बनता है nimbu mirch ka achar और खाने में भी और ऐसे भी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। जैसे पेट दर्द, गैस की प्रॉब्लम हो तो उनमें बहुत ही फ़ायदा करता है nimbu mirch ka achar. तो आप ज़रूर डाल के देखिएगा, बहुत ही चटकारेदार, बहुत ही टेस्टी nimbu mirch ka achar बनता है। तो ये मैंने nimbu mirch ka achar ही डाल रखा है और nimbu mirch ka achar आप सभी को पता ही है कि ये ज़्यादा दिनों तक नहीं चलता है, ज़्यादा से ज़्यादा एक मंथ तक चलता है। फ्रिज में रख लें तो आप एक साथ एक ज़्यादा ना बना के रखें, नहीं तो मिर्च, nimbu mirch ka achar ख़राब हो जाता है क्योंकि इसमें तेल नहीं डलता है, इसलिए ये nimbu mirch ka achar अलग ही तरीके से बनता है। तो ये देखिए मैंने करीबन ले रखे हैं आधा किलो नींबू और मिर्च ले रखी है। मिर्च आपको मीडियम साइज़ मोटी लेनी है और नींबू बिल्कुल इस तरह के लेने हैं, बिल्कुल उनमें दाग नहीं होना चाहिए, बिल्कुल फ्रेश नींबू होने चाहिए। तो इसी तरीके का आपको नींबू लेना है। यदि दागीले नींबू एक भी आ जाएगा तो आपका अचार जल्दी ख़राब हो जाएगा। और देखिए ऐसी आपको लेनी है मिर्च, मिर्च मीडियम साइज़ की लेनी है और दोनों को अच्छे से धो के और धूप में सुखा देना है। इनमें बिल्कुल भी मॉइस्चराइज़र नहीं होना चाहिए, यदि मॉइस्चराइज़र रहेगा तो हमारा अचार जल्दी ख़राब हो जाएगा। तो देखिए अब हम क्या करेंगे, इन्हों को कट करेंगे। तो आपको किस तरह से कट करना है, जैसे लंबी लंबी पीसेज में या लंबे पीस या छोटे पीस में, जैसे आपका मन करे इस तरह से कट कर लीजिएगा। तो देखिए इस तरह से लंबे पीस करके और इस तरह से भी आप कट कर सकते हो। तो इस तरह से कट कर लीजिएगा, इस तरह से भी कट कर सकते हो। मैं कट करूँगी लंबी पीसेज में, तो इस तरह लंबे लंबे पीसेज में कट करूँगी, चार टुकड़े करूँगी बस इनों के। तो इस तरह से आपको कट कर लेना है और हाथ बिल्कुल साफ़ होने चाहिए और गीले हाथ नहीं होने चाहिए, बिल्कुल सूखे हाथ होने चाहिए जब हम अचार बना रहे हों। तो इस तरह से मैं लंबे लंबे पीसेज में पूरे नींबू कट कर लूँगी। और nimbu mirch ka achar, ये वाला अचार हम बिना तेल के बना रहे हैं, तो बिना तेल के अचार ये बना रहे हैं, तो ये करीबन बीस, बीस से पच्चीस दिन चल जाता है और ज़्यादा से ज़्यादा आप फ्रिज में रख के चलोगे तो एक मंथ तक चल जाएगा और ये ज़्यादा दिनों तक नहीं चलता है। तो आप एक साथ ज़्यादा ना डाल के रखें क्योंकि ये जल्दी ख़राब हो जाता है, ज़्यादा लंबा नहीं चलता है। तो ये देखिए मैंने नींबू कट कर लिए हैं, अब कट कर रही हूँ मिर्च। तो मिर्च को भी लंबे लंबे पीसेज में इस तरह से कट कर लेना है, इस तरह लंबे पीसेज कर लेना है। और ये लंबी पीसेज में ही मैं मिर्च कट कर रही हूँ, इस तरह से कट करना आपको। और मिर्च आपको लेनी है मीडियम मोटी साइज़ में लेनी है, ज़्यादा पतली ना ज़्यादा मोटी लेनी है। तो इस तरह से इस तरह की मिर्च आपको लेनी है।
और इस टाइम लॉकडाउन चल रहा है तो नींबू मिर्च का अचार है, कोई सा भी अचार हम डाल के रखें तो किसी टाइम सब्ज़ी ना हो या सुबह नाश्ते में इन्हों में बहुत ही टेस्टी अचार लगता है तो आप ज़रूर डालिए। तो ये मैंने नींबू मिर्च दोनों कट कर लिए हैं और इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ नींबू का रस। तो ये कट किए और उसमें पीस इसमें मैं नींबू का रस डाल रही हूँ। तो ये छिलका है, इसको फेंके ना, इसी में डाल दें। तो हम नींबू का रस इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि मिर्च में ये खट्टापन आ पाए और इसमें अच्छे से मसाले घुल मिल पाए तो इसीलिए मैं इसके अंदर नींबू रस मिलाया है। और अब इसमें मैंने डाल दिया है करीबन एक चम्मच हल्दी और थोड़ा मैं डाल रही हूँ नमक। तो अभी मैं थोड़ा नमक डाल रही हूँ, बाद में और नमक डालेंगे। तो इसमें अच्छे से मिला लेंगे, इसको अच्छे से मिला लेंगे और मिला के और इसको करीबन मैं पंद्रह से दस मिनट के लिए छोड़ दूँगी रख के तो इससे मॉइस्चराइज़र आ जाएगा अच्छे से। तो ये मैंने अच्छे से मिला लिया है पंद्रह दस मिनट के लिए इसको ढक के मैं इस तरह से छोड़ दूँगी। अब हम इस अचार में कुछ साबुत मसाले डालेंगे तो वो हम तैयार कर लेते हैं। एक कढ़ाई चढ़ा दी है और उसके अंदर मैं डालूँगी सौंफ। सौंफ डाल देना है करीबन एक चम्मच। तो हम कम ही मसाले डाल रहे हैं क्योंकि अचार कम बना रहे हैं तो कम ही मसाले डाल रहे हैं, ज़्यादा ना डालें। और यदि ज़्यादा अचार बना रहे हो तो आप ज़्यादा डाल लीजिएगा। तो ये मैं डाल रही हूँ काली मिर्च और जीरा करीबन एक चम्मच और डाल दिया है इसमें मेथी दाना। तो मेथी दाना ज़्यादा ना डालें, कम ही रखें क्योंकि थोड़ा कड़वाहट आ जाती है तो कम ही इस मसालों से थोड़ी कम मेथी दाना डालिए। और मैंने इसमें डाल दिया है अजवाइन। अजवाइन भी करीबन एक चम्मच डाल देना है। तो अब इन्हों को अच्छे से रोस्ट कर लेना है, पर इन्हों को रोस्ट नमी इसकी निकल जाने तक जब इतना ही रोस्ट करना है, ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है कि हमें इसका कलर चेंज कर देना है, इस तरह से नहीं करना है। तो देखिए इन्हों की नमी बिल्कुल निकल गई है, ज़्यादा देर तक हमें नहीं चलाना है, बस थोड़े गर्म हो जाए और नमी निकल जाए इन्हों की तो इन्हों का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आ जाता है, बहुत ही अच्छा जैसे नमी निकालते हैं और थोड़ा गर्म हो जाते हैं मसाले तो उससे टेस्ट दुगना हो जाता है इन्हों का। तो देखिए हमने इसको निकाल लिया है और ठंडा कर लिया है, ठंडा करने के बाद में ग्राइंडर जार में पीस लेंगे। तो देखिए मैंने पीस लिया है, थोड़ा दरदरा ही पीसना है तो ये मैंने बिल्कुल पीस लिया है मसाला ग्राइंडर जार में डाल के। अब मैं 10-15 मिनट हो गए हैं इसको, तो आप देख सकते हो अब इसका कलर चेंज हो गया, आप देख सकते हो कितना प्यारा दिख रहा है, यम्मी यम्मी कलर दिख रहा है इसका। तो अब मैं इसमें जो मसाले मैंने पीसे हैं वो डाल दूँगी इसके अंदर।
तो इस तरह से आप मसाले को थोड़े पका के और फिर डालें, थोड़ा सा इसकी नमी निकाल के। तो गर्म करने के बाद में इन मसालों का टेस्ट दुगना हो जाता है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो अब मैं इसको अच्छे से मिला लूँगी। इसमें चम्मच की सहायता से मिलाना है, हाथों से बिल्कुल नहीं मिलाएँ। हाथों से मिलाओगे तो आपका अचार जल्दी ख़राब हो जाएगा। और इसमें डालूँगी अब काला नमक। तो काला नमक हम क्यों डाल रहे हैं? क्योंकि काले नमक से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो काला नमक ज़रूर ऐड करें। यदि आपके पास काला नमक ना हो तो सादा नमक भी डाल सकते हो, पर मैं इसमें काला नमक भी डाल रही हूँ। करीबन दो चम्मच डाला है और अब डाल देंगे सादा नमक। तो मैंने पहले भी नमक डाला था तो उसके अकॉर्डिंग देख के डालिएगा, पर अचार में नमक थोड़ा ज़्यादा ही पड़ता है तो अचार में नमक कम नहीं होना चाहिए। तो आप टेस्ट कर लीजिएगा कि अचार में नमक कम नहीं होना चाहिए। तो मैं इसको अच्छे से मिला लेंगे। अब इस मसाले को अच्छे से मिला लेंगे। इसकी कोटिंग अच्छे से चढ़ जानी चाहिए, सभी मसाले एक साथ लग जाने चाहिए। तो ये मैंने मसाले अच्छे से मिला लिए हैं, पूरे मसाले अच्छे से मिल चुके हैं। अब मैं क्या करूँगी, एक लूँगी डिब्बा। तो आपके पास कंटेनर जैसे कांच का हो तो और भी अच्छी बात है, मेरे पास नहीं है तो मैं इस डिब्बे में डाल रही हूँ, प्लास्टिक का डिब्बा है मेरे पास, तो इसमें डाल रही हूँ मैं ये अचार। और ये अचार झटपट से जल बन के खाने के लिए रेडी हो जाता है, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में और इसका ज़्यादा इंतज़ार भी नहीं करना पड़ता है खाने के लिए। तो चार पाँच दिन में ये खाने के लिए रेडी हो जाता है, इसको एक दो दिन धूप दिखानी पड़ती है और फिर ये खाने के लिए तैयार हो जाता है। तो ये हमारा अचार बिल्कुल बन गया है और इस अचार को बनाना बहुत ही आसान है, कोई झंझट नहीं है इसमें, ना तो तेल का खर्चा है ना कुछ, और ये झटपट से रेडी हो जाता है बनने में और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो ये हमारा अचार बन गया है। तो ये अचार झटपट से बन के रेडी भी हो जाता है और सुबह नाश्ते में पराठे के साथ तो नाश्ते में इसमें दे सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है ये अचार खाने में। तो जब मन करे जब बना लीजिए और खा लीजिए। तो देखिए हमारा अचार बनाने का तरीका आपको पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye friend.